मॉर्निंग बच्चो बच्चो आज हम मौखिक भासा विकास से समंधित कुछ प्रश्ण पूछेंगे आपसे ठीक है मैं एक पैराग्राफ पढ़ूँगी उसके बाद उसमें से प्रश्ण पूछूँगी ठीक है तो सुरू करते हैं ध्यान से सुनना सब बचो बबलू हाथी को तलाब में नहाना बहुत पसंद था वह रोज तलाब पर नहाने जाता और खूब खेलता एक दिन उसे वह भोला मिला जो दिखने में उसके जैसा ही था बबलू ने भोला से तलाब में नहाने को कहा भोला तयार हो गया दोनों ने तलाब में खुब मस्ती की भोला की नाग पर एक सींग थी जो बबलू को चुब गई तब ये बताओ तलाब में कौन नहाने जाता था बबलू हा थी उसको वहां कौन मिला भोला की नाक में क्या था तो किसको चुप गई थी बबलू हाथी को और ये बताओ तलाब में रोज नहाना किसे पसंद था बबलू हाथी बारी गूड तो बहुत अच्छा सब ने किया भाई